Kaise hain aap Sab? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज है मंडे, एक नया वीक जो है यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है और कहीं ना कहीं लास्ट एंड फाइनल वीक है जनवरी मंथ का। जो फर्स्ट मंथ इतना अच्छा निकला है अब तक, वो लास्ट वीक आ चुका है और ये लास्ट वीक कहीं ना कहीं मार्केट के लिए और भी अच्छा हो सकता है अगर सारी चीज़ें ट्रैक पे रहती हैं तो। bitcoin अभी सफ़र कर रहा है, अगर आप देखो बाईस हज़ार सात सौ आठ सौ पे कहीं ना कहीं टिकने की कोशिश bitcoin कर रहा है और बाईस हज़ार दो सौ तक का जो है लेवल हिट करके आया है रात को। तो अभी जो है twenty two thousand seven hundred eight hundred के अराउंड ही लेवल्स घूम रहे हैं bitcoin के। इथीरियम, इथीरियम की बात कर लूँ, सिक्सटीन थर्टी वन डॉलर पे बना हुआ है, सोलह सौ डॉलर से ऊपर की रेंज चल रही है अभी। Binance कॉइन भी तीन सौ डॉलर से ऊपर बना हुआ है, Solana twenty four dollar, Aptos two percent down चल रहा है, लेकिन थर्टीन डॉलर पे एप्टोस का भी प्राइस चल रहा है, ज़्यादा कोई करेक्शन एप्टोस में देखने को मिल नहीं रहा। Shiba Inu zero point four time zero twelve zero five के लेवल पे चल रहा है। तो ज़्यादा कोई मोमेंटम अभी फ़िलहाल नहीं है। मंडे है, पहला वीक का पहला जो है दिन है। और अगर आप यहाँ देखोगे तो गेनर लिस्ट में अगर हम चलें तो सोनम कॉइन आपको याद होगा आज से दो महीने पहले पाँच छः हज़ार परसेंट पंप किया था। वही Sonam coin S N M coin आज फिर से एक सौ पचास परसेंट ऊपर चल रहा है। और अगर हम इसका लास्ट ट्वेंटी फोर आवर का हाई लो देखें तो ये आप देख सकते हो नज़ारे कहाँ से उठ के आया है। ज़ीरो पॉइंट फाइव डॉलर से ये लेवल उठ के आया है इसके और वन पॉइंट सेवन डॉलर तक गया है। अभी वन पॉइंट फोर सिक्स डॉलर पे इसका करंटली प्राइस चल रहा है। तो सोनम अपनी पावर फिर से दिखा रहा है, ठीक है, एक सौ पचास परसेंट पंप हो चुका है। इसके बाद एक्सी इन्फिनिटी बना हुआ टॉप लीडर कल से ही और फोर्टी थ्री परसेंट। अब जो लेवल आ गया है वो दस ग्यारह डॉलर से तेरह डॉलर की रेंज में आ चुके हैं। और एक्सी इन्फिनिटी की अगर हम बात कर लें तो चौदह डॉलर तक का हाई लगा रखा है नौ डॉलर से। तो काफ़ी अच्छा पंप हमको एक्सी इन्फिनिटी में भी देखने को मिल रहा है। उसके बाद हुक चल रहा है, वाई जी जी चल रहा है, है ना। उसके बाद वॉक्सेल एंड जी एम टी। तो ये कुछ आज के टॉप गेनर्स हैं और मार्केट में अभी कोई ज़्यादा मोमेंटम नहीं है। कहीं ना कहीं मार्केट अभी जो है bitcoin टिकने की कोशिश कर रहा है और देखते हैं ये वीक bitcoin क्या कुछ करता है। तो सबसे पहली जो अपडेट आ रही है वो Binance की तरफ से आ रही है। Binance से Signature Bank would not support transaction for crypto exchange customer of less than hundred K dollars, है ना। तो पूरा मामला है क्या, अगर आप यहाँ पे देखोगे सिग्नेचर बैंक से जुड़ा हुआ है और Signature Bank will not handle transaction of less than one lakh dollar for crypto exchange customer according to a statement from the exchange and Binance. तो ट्रांजैक्शंस को हैंडल ना कर पाना लेस देन कितने 1 लाख डॉलर, ठीक है। और ये जो स्टेटमेंट आया है, ये स्टेटमेंट आया, Binance की तरफ से। Binance said in the statement email to CoinDesk to that Signature had told the company that it would no longer support any of its crypto exchange customer with buying and selling amount of less than 1 lakh US dollar, ठीक है। तो मतलब 1 फरवरी से ये जो सारा मामला है, अगर एक लाख डॉलर से नीचे है ना कम के ट्रांजैक्शन है तो वो कहीं ना कहीं जो है यहाँ पे सिग्नेचर बैंक की तरफ से एक तरह से Support नहीं किया जा रहा। मतलब ये आप कह रहे हो will not handle transaction of less than 1 lakh dollar, है ना। तो ये सारा मामला है। नेक्स्ट हम बात करेंगे रिटेल इन्वेस्टर के बारे में। 69% of retail investor unfazed by 2022 crypto winter. Survey क्या बता रहा है? द स्टडी बता रही है found that younger investor are less fearful of crypto market after the crash last year, है ना। तो फियर का मामला आप कहीं ना कहीं थोड़ा सा न्यूट्रल होता दिख रहा है, ठीक है। और अगर आप देखो most retail investors are still very much interested in investing in digital asset despite experiencing what is arguably the worst bear market in crypto history. तो अगर आप देखो इतना बड़ा हमने बियर मार्केट देखा 2022 कहीं ना कहीं इतना बैड ईयर रहा, लेकिन फिर भी स्टडी क्या बता रही है, सर्वे क्या बता रहा है कि 69% of retail investor reveal that they are positive and have mixed feeling about the impact of market downturn recorded last year. मतलब आप देखो मार्केट को लेके अभी भी कहीं ना कहीं पॉजिटिव है 69%, uh, रिटेल इन्वेस्टर, और कहीं ना कहीं अब रिटेल इन्वेस्टर का अगर सेंटीमेंट बनता है मार्केट के अंदर तो और अच्छी बात है, है ना। क्योंकि अभी जो हो रहा है सब कुछ वो कहीं ना कहीं वेल्स का गेम हो रहा है और वेल्स ही कर रही हैं जो कुछ कर रही हैं, ठीक है। तो एक तरह से मार्केट अगर अच्छा चलेगा तभी तो रिटेल इन्वेस्टर आएगा मार्केट में, है ना। तो वही चीज़ हो रही है। तो देखते हैं अब क्या आगे हमको देखने को मिलता है, लेकिन हाँ 69% अभी भी यहाँ पे जो है इंटरेस्टेड है क्रिप्टो के लिए। नेक्स्ट हम बात करेंगे Kava के बारे में। कल है 25 जनवरी, कल 24 है तो परसों है 25। और अगर आप यहाँ पे देखोगे Kava 12 is set to launch Thursday January 25 है ना। तो 25 जनवरी कहीं ना कहीं एक बड़ी डेट है Kava के लिए, और थोड़ा सा Kava पे आप अभी से जो है नज़र रख सकते हैं। और much more to come in 2023 ये कहना है Kava का, है ना। तो Kava 12 जो है यहाँ पे लॉन्च होने वाला है 25 जनवरी को। नेक्स्ट हम बात करेंगे बहुत ही बड़ी बात shiba inu को लेके कह दी है डेविड गोक्स्टिन ने। जी हाँ, David Gokhshtein wants to retire and delete his, his Twitter account if Shiba Inu goes to 0.01 dollar. मतलब कहना क्या चाहते हैं, मतलब क्या shiba inu अगर 0.01 डॉलर जाता है तो कहीं ना कहीं एक रिटायरमेंट ले लेंगे यहाँ पे डेविड गोक्सटीन। तो पूरा मामला है क्या, यहाँ पे हम देख लेते हैं। तो अगर आप देखो, shib please hit 1 cent so I can delete this Twitter account. और यहाँ पे अगर आप देखोगे, कहने का मतलब यही है कि जो Twitter अकाउंट को डिलीट करने की बात कह रहे हैं, by deleting his Twitter account Gokhshtein might mean retiring and relaxing for the rest of his life if SHIB reaches 0.01 dollar. It also indicates that the former US Cong- congressional, uh, candidate hold a substantial amount of SHIB and is optimistic about its price. तो मतलब आप एक चीज़ तो समझ लो, डेविड गोक्सटीन के पास, और हम काफ़ी टाइम से अब देख भी रहे हैं, ठीक है, तो shiba inu तो है, इसमें तो कोई डाउट वाली बात नहीं है। और क्या ट्वीट आ रहे हैं, अगर आप देखो फीलिंग्स बाहर निकल रही हैं, मतलब shiba inu को चाहते हैं कि इस प्राइस पे हिट जाए, 1 सेंट का जो प्राइस है shiba inu यहाँ पे हिट करे, ताकि भैया उनको मिल जाए रिटायरमेंट और वो हो जाए बिल्कुल फ्री और कर दें Twitter अकाउंट डिलीट। तो इस तरह का स्टेटमेंट आया है यहाँ पे डेविड गॉक्सटीन की तरफ से। बाकी आपके क्या व्यूज़ हैं, कब तक shiba inu इस लेवल को हिट कर सकता है, क्या नेक्स्ट बुल रन में हम shiba inu को इस लेवल पे देख पाएंगे या नहीं देख पाएंगे, आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट अपडेट भी shiba inu को लेके आए, California based BitGo add wallet and custody support for Shiba Inu. अगर आप देखोगे बिटगो ने यहाँ पे जो है now available hot wallet and qualified custody for Doge and Shiba Inu, एक तरह से Support ऐड कर दिया है बिटगो ने। Recently announce that it has added support for the Shiba Inu and Doge coin on its platform. तो साथ के साथ डॉज कॉइन का भी यहाँ पे Support ऐड कर दिया, एक तरह से नई लिस्टिंग समझ लीजिए, ठीक है। लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे हैश फ्लो के बारे में, एच एफ टी के बारे में। कल भी 100 वेल्स ने, हमने आपको अपडेट किया था कि वेल्स ने ख़रीदा है, और काफ़ी टाइम से अगर आपने एक सही प्राइस पे हैश फ्लो में एंट्री बनाई होगी तो आप अभी भी प्रॉफिट में चल रहे होंगे और आगे भी चल सकते हैं जिस तरह से वेल खरीदनी है। अगर आप देखो Hashflow now on top 10 purchase token among 500 biggest Ethereum whale in the last 24 hour. पिछले 24 घंटे में 500 इथीरियम वेल्स ने फिर से हैश फ्लो को ख़रीदा है, ठीक है। तो एप्टोस के साथ साथ हैश फ्लो की गाड़ी भी अच्छी चल रही है और आगे और अच्छी चल सकती है, ठीक है, अगर bitcoin और अच्छा जंप लगाता है तो, है ना। तो थोड़ा सा एच एफ टी पे भी आप नज़र रख सकते हैं। तो आज की इस वीडियो करते हैं यहीं पे एंड। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा, कोई क्वेश्चन कोई सवाल है पूछ सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम Twitter के लिंक हैं, ज्वाइन नहीं किया तो कर लेना, कोई अपडेट मिस नहीं होगा। और किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च ज़रूर करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।